नमस्कार, आप देख रहे हैं JanbhawnaTimes, आपके साथ मैं हूँ अंकिता। प्यार को सबसे पवित्र रिश्ता माना गया है। प्रेम पूजा है, प्रेम त्याग है, लेकिन आज के ज़माने में प्रेम की परिभाषा पूरी तरह से बदल गई है। लव और ब्रेकअप का आजकल के यंगस्टर्स में एक ट्रेंड सा हो गया है। रिश्तों में लोग ऐसे उलझ जाते हैं कि सही और गलत का एहसास ही खत्म हो चुका है। आए दिन ऐसे मामले सामने आते रहते हैं जहां प्रेमी शादी के बाद भी प्रेमिका को अपना बनाने की कोशिश में लगा रहता है। ऐसा ही एक हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है, जहां प्रेमिका की शादी से नाराज प्रेमी अदालत पहुंच गया और उसने प्रेमिका पर बिना उसकी मर्जी के शादी का आरोप लगाते हुए ऐसी याचिका दायर की कि कोर्ट ने उस पर जुर्माना लगा दिया। जी हाँ, ये मामला गुजरात के बनासकांठा जिले का है, जहां एक प्रेमी ने अपनी प्रेमिका की शादी होने पर गुजरात हाई कोर्ट तक पहुंच गया। उसने कोर्ट में ऐसी याचिका दाखिल कर दी ताकि वो प्रेमिका के साथ रिलेशनशिप में रह सके। प्रेमी ने कोर्ट में प्रेमिका पर बिना उसकी मर्जी के शादी करने का आरोप लगाया और कोर्ट से उसे अपने हवाले करने की गुहार लगाई। इसके बाद हाई कोर्ट ने उसकी याचिका खारिज करते हुए पांच हजार रुपए का जुर्माना ठोक दिया। प्रेमी ने गुजरात हाई कोर्ट में कहा कि उसकी गर्लफ्रेंड को अपनी मर्जी से शादी करने का हक नहीं है। उसने कहा कि गर्लफ्रेंड ने उसके साथ लिव इन में रहने का एग्रीमेंट किया है। उसने हाई कोर्ट के सामने ये कथित लिव इन एग्रीमेंट सबूत के तौर पर पेश भी कर दिया। युवक ने कहा कि शादी के बाद गर्लफ्रेंड ने कुछ ही समय में पति और ससुराल को छोड़ दिया था और वो उसके साथ रह रही थी और इसी दौरान दोनों के बीच लिव इन एग्रीमेंट भी हुआ था। अब गुजरात हाईकोर्ट में जस्टिस वी एम पंचोली और जस्टिस एच एम प्रचाक की बेंच ने इस याचिका पर सुनवाई की। उन्होंने प्रेमी की पिटीशन को सुनवाई के लायक नहीं बताया। बेंच ने अपने फैसले में कहा कि पति से महिला के तलाक नहीं लेने पर प्रेमी को ऐसी याचिका दाखिल करने का कोई भी हक नहीं है। महज लिव इन रिलेशनशिप एग्रीमेंट के आधार पर याचिका दाखिल नहीं हो सकती है। इसके बाद बेंच ने प्रेमी पर कोर्ट का वक्त खराब करने के लिए पांच हजार रुपए का जुर्माना तक लगा दिया और याचिका भी खारिज कर दी। अब इस पर आपकी क्या राय है जरूर बताइए। जुड़े रहिए JanbhawnaTimes के साथ। नमस्कार।